Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, Jhag wali coffee किसे पसंद नहीं, लेकिन इसे घंटों फेंटना वो किसी को पसंद नहीं आता। तो आज हम बिना बीटर के, बिना क्रीम के झटपट इस coffee को तैयार कर लेंगे। सिर्फ दो मिनट में आप इस coffee को रेडी कर सकते हैं। आज हम बनाएंगे cappuccino coffee जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे हम mixer जार में ही बनाएंगे क्योंकि mixer जार तो सबके घर में होता है। तो चलिए फिर जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, coffee बनाने के लिए यहाँ पर मैंने instant coffee पाउडर लिया है और आप किसी भी ब्रांड का coffee पाउडर ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। तो यहाँ पर हमें दो बड़ी चम्मच इस तरह से instant coffee पाउडर के चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। दोस्तों, coffee बनाने के लिए ना तो हमें कोई हैंड विस्कर चाहिए और ना ही हमें कोई electric beater चाहिए। तो हमें चाहिए यहाँ पर एक इस तरह का mixer जार और इसके अंदर हम दो चम्मच भर कर coffee पाउडर इस तरह से डाल देंगे। दोस्तों, कोशिश कीजिए कि आप coffee बनाने के लिए छोटा वाला जार ही लें क्योंकि क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा कम है। बड़े जार के अंदर coffee अच्छे से नहीं बन पाएगी। तो यहाँ पर मैंने छोटा जार ही लिया है। तो अब हम इसके अंदर चीनी ऐड करेंगे। दो चम्मच हमने coffee पाउडर लिया था, यहाँ पर हम चार चम्मच इसके अंदर चीनी डाल देंगे। यहाँ पर मैं चम्मच को एकदम भर कर इस तरह से ले रही हूँ और ये नाश्ते वाला ही चम्मच है जिससे हम खाना खाते हैं, वही चम्मच यहाँ पर मैंने लिया है। तो यहाँ पर चार चम्मच भर कर आप इसके अंदर चीनी डाल दीजिए। तो इसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, एकदम पाउडर तैयार कर लेंगे। तो इसे पीस लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है और दोनों चीज़ें अच्छे से पीस चुकी हैं, एकदम पाउडर तैयार हो गया है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। और अब हम इसमें थोड़ी सी आइस डालेंगे। आइस को मैंने क्रश कर लिया था, क्रश करके डाल रही हूँ। आप चाहें तो आइस क्यूब्स डाल सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी आइस हमें डालनी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। अगर हमें लगेगा कि और डालने की ज़रूरत है तो ही हम और डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ी सी आइस क्रश करके इस तरह से डाल दी है। और अब हम ढक्कन लगाकर इसे पल्स मोड पे चलाएंगे, यानी कि आपको इसे लगातार नहीं चलाना है, रुक रुक कर चलाना है। तो देखिए पल्स मोड पे इस तरह से चला लीजिए। मैं आपको दिखाती हूँ कि अब कैसा दिख रहा है। तो यहाँ पर देखिए अब हम इसे चम्मच से इस तरह से ये जो किनारों पे coffee लग गई है उसे आप इस तरह से हटा दीजिए और सेंटर में इस तरह से एक बार कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। इसके बाद हम इसका ढक्कन लगाकर फिर से इसे पल्स मोड पे ही चलाएंगे। दोस्तों बस एक बात का आपको ध्यान रखना है कि इसे पल्स मोड पे ही चलाना है। तो मुझे थोड़ी सी आइस कम लग रही थी तो मैंने थोड़ी सी डाल दी है, आप बहुत ज़्यादा आइस मत डालिएगा। तो देखिए हम इसे फिर से पल्स मोड पे ही चलाएंगे। तो पल्स मोड पे चलाते हुए मैं आपको दिखाती भी रहूँगी साथ-साथ कि किस तरह से ये तैयार होती है। तो आप मिक्सी में इस तरह से बहुत ईजीली दोस्तों coffee रेडी कर सकते हैं। दो मिनट लगते हैं इसको रेडी होने में, आपको किसी भी बीटर या क्रीम की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए यहाँ पर इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। तो हम इसे ढक्कन लगाकर फिर से फेंटेंगे। तो मैं आपको चम्मच से एक बार दिखा देती हूँ कि ये किस तरह से दिख रही है। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो गया है। तो अब हम फिर से इसे दोबारा रुक रुक कर चलाएंगे।
दोस्तों जैसे जैसे मैं इसको चला रही हूँ, मैं हर स्टेप पे आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरह से तैयार होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका कलर और लाइट हो गया है। दोस्तों जैसे जैसे आप mixer को चलाते रहेंगे इसका कलर और ज़्यादा लाइट होता रहेगा। और आप यहाँ पर देखिए कि इसका कलर कितना लाइट हो गया है और ये बिल्कुल क्रीम की तरह हो गई है। आप खुद ही देख सकते हैं कि आपको किसी beater या क्रीम वगैरह की ज़रूरत नहीं है इस coffee को बनाने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चलिए इसे थोड़ी देर के लिए हम और चला लेंगे। तो मैं इसे पल्स मोड पे ही चला रही हूँ दोस्तों, जब तक ये बिल्कुल थिक और क्रीमी ना हो जाए आपको इसे तब तक चलाना है। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं तो ये किस तरह से तैयार हुई है। और अब आप देखिए यहाँ पर ये कितनी क्रीमी और थिक हो गई है दोस्तों। यहाँ पर coffee बिल्कुल तैयार है। आप इसे ठंडा या गर्म दूध में जैसे चाहे सर्व कर सकते हैं, cold coffee रेडी कर सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। और mixer जार में इसे इस तरह से तैयार करना बहुत ही ज़्यादा इजी है। सिर्फ दो मिनट में आप इसे रेडी कर सकते हैं जब भी आपका इस तरह से jhag wali coffee पीने का मन हो। दोस्तों अगर आप इस तरह से coffee को बनाकर स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। आप इसे फ्रिज में वन वीक तक बहुत ही आराम से स्टोर कर सकते हैं। आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर के अंदर आप इसे भर कर रख लीजिए और जब आपका दिल हो coffee बनाने का तो बना सकते हैं। तो मैंने इसे इस तरह से एक बाउल में निकाल लिया है। तो चलिए अब हम बनाते हैं coffee. तो उसके लिए मैंने दूध को बॉईल कर लिया है और अब हम इसे इस तरह से कप में डाल देंगे। दोस्तों आप चाहें तो cold coffee बना सकते हैं, तो आप ठंडे दूध के अंदर इसे तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गर्म दूध लिया है, यहाँ पर हम हॉट coffee बना रहे हैं। तो दूध हमने कप में डाल दिया है। अब हम इस तरह से coffee डाल देंगे जो हमने अभी-अभी तैयार की है, jhag wali coffee। दोस्तों आपको coffee जितनी स्ट्रॉन्ग पसंद हो आप उस हिसाब से इसके अंदर डाल सकते हैं। तो मैंने एक चम्मच यहाँ पर भर के इसके अंदर डाल दिया है और दूसरे कप के अंदर भी हम एक चम्मच इसी तरह से डाल देंगे। दोस्तों बिना घंटों फेंटे बहुत ही टेस्टी jhag वाली एकदम creamy coffee आप इस तरह से रेडी कर सकते हैं। तो थोड़ी सी coffee मैंने ऊपर से इस तरह से डाल दी है ताकि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगे और ज़्यादा क्रीमी लगे। तो ऊपर से थोड़ा सा मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। मेरे पास चॉकलेट ड्रिंकिंग पाउडर था वो डाल रही हूँ। आपके पास अगर coffee पाउडर है तो आप coffee पाउडर भी थोड़ा सा डाल सकते हैं, कोको पाउडर भी डाल सकते हैं। तो आप चाहे तो इस तरह से छन्नी से डाल सकते हैं, इससे काफ़ी ज़्यादा देखने में अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से हम इसे थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे और लीजिए हमारी बहुत ही टेस्टी cappuccino तैयार है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई और आसान recipe के साथ। Thanks for watching.